How are you students? Perhaps you are fine. Thank you. Today is the civics lesson Federalism. अर्थ आज मैं नागरिक शास्त्र का पाठ दो संघवाद आपको पढ़ाऊँगा। इस पाठ में हम देखेंगे कि संघवाद क्या है। संघवाद का मतलब है कि वह देश जहाँ दो या दो से अधिक स्तर की सरकार काम करती है, उस देश को संघवाद कहते हैं। संघवाद के पाठ को जब हम शुरू कर रहे हैं तो एक बार फिर बेल्जियम और श्रीलंका के बारे में विचार करेंगे। बेल्जियम में संघवाद है, जबकि श्रीलंका में एकात्मकवाद है। <clears throat> बेल्जियम में पहले से भी प्रांतीय सरकारें थीं, जबकि श्रीलंका में ऐसा नहीं था। अगर ऐसा होता तो तमिल नेता आपस में लड़ाई नहीं करते। संघीय संरचना शासन व्यवस्था में सर्वोच्च सत्ता केंद्रीय प्राधिकार और उसकी विभिन्न अनुषांगिक इकाइयों में बट जाती है। अनुषांगिक इकाइयों से अभिप्राय है कि राज्य स्तर पर सरकार और उसके बाद स्थानीय स्तर पर सरकार। अब हम देखेंगे कि हमारे पूरे विश्व में लगभग 192 देशों में से 25 देश ऐसे हैं जहाँ संघीय शासन व्यवस्था है, लेकिन इन देशों में दुनिया की 40 फीसदी आबादी रहती है। दुनिया के अधिकतर बड़े देश संघीय हैं। इन पर हम विचार करेंगे और मानचित्र में इनको ठीक से देख लेंगे। हम आगे चलते हैं तो इसमें देखेंगे कि संघीय जो व्यवस्था है उसकी क्या विशेषताएँ हैं। ये क्वेश्चन अक्सर आता है। तो संघीय शासन की विशेषताएँ कुछ इस तरह से हैं। यहाँ दो या दो से अधिक स्तर वाली सरकारें होती हैं। अलग अलग स्तर की सरकारें एक ही नागरिक समूह पर शासन करती हैं, यानी कि उसी पर केंद्र सरकार शासन कर रही है, उन्हीं पर राज्य सरकार शासन कर रही है और उन्हीं पर स्थानीय सरकार शासन कर रही है। संविधान के मौलिक प्रावधानों को किसी एक स्तर की सरकार अकेले नहीं बदल सकती। ऐसे बदलाव दोनों स्तर की सरकारों की सहमति से हो सकते हैं। वित्तीय स्वायत्तता निश्चित करने के लिए विभिन्न स्तर की सरकारों के लिए राजस्व के अलग अलग स्रोत निर्धारित हैं। कहने का मतलब ये है कि अगर किसी क्षेत्र में कोई साप्ताहिक बाजार लगता है तो तो उसका जो राजस्व है वो वसूलेगी स्थानीय सरकार, और बड़े-बड़े मेले लगते हैं, उसका राज्य सरकार राजस्व वसूलेगी। इसके अलावा केंद्र सरकार जो है वो टैक्स लेगी, विभिन्न प्रकार के टैक्स लेगी। इसके बाद हम लोग विचार करेंगे केंद्र और विभिन्न राज्य सरकारों के बीच सत्ता का बंटवारा हर संघीय शासन में अलग अलग किस्म का होता है अलग अलग किस्म का होता है। यह बात इस चीज़ पर निर्भर करती है कि संघ की स्थापना किन ऐतिहासिक संदर्भों में हुई है। संघीय शासन व्यवस्था आमतौर पर दो तरीकों से गठित होती है। पहला तरीका है दो या दो से अधिक स्वतंत्र राष्ट्रों के साथ लाकर एक बड़ी इकाई गठित करने का। इसमें दोनों स्वतंत्र राष्ट्र अपनी संप्रभुता को साथ करते हैं, अपनी अलग अलग पहचान भी बनाए रखते हैं और उनकी अपनी सुरक्षा और खुशहाली बढ़ाने का रास्ता अख्तियार करते हैं। साथ आकर संघ बनाने का उदाहरण है संयुक्त राज्य अमेरिका, स्विट्जरलैंड और ऑस्ट्रेलिया। इस संघीय व्यवस्था वाले मुल्कों में आमतौर पर प्रांतों को शासन अधिकार होता है और वे केंद्र के वर्क्स यानी केंद्र के मुकाबले ज़्यादा ताकतवर होते हैं। भारत में संघीय व्यवस्था, जैसा कि हमने पहले देखा है कि बेल्जियम और श्रीलंका जैसे छोटे देशों को अपने यहाँ की विविधता को संभालने के लिए बड़ी मुश्किलें आती थी। तो ये विभिन्न देशों में ऐसा है, कहीं भाषाओं के आधार पर विविधता है, कहीं धर्मों के आधार पर विविधता है, तो इसमें सत्ता की साझेदारी की आवश्यकता होती है। अब हम आगे विचार करें कि अगर ये सारी व्यवस्था अगर सही नहीं की जाएगी तो रक्त रंजित विभाजन हो सकता है। अब हम देखते हैं आगे कि संघीय व्यवस्था जिन सात विशेषताओं का जिक्र किया जा सकता है वो इस तरह से है कि संविधान ने मौलिक रूप से दो स्तरीय शासन व्यवस्था का प्रावधान किया है। संघ सरकार, हम जिसे केंद्र सरकार कहते हैं, राज्य सरकार, केंद्र सरकार को पूरी, पूरे भारतीय संघ का प्रतिनिधित्व करना पड़ता है। संविधान में स्पष्ट रूप से केंद्र और राज्य के बीच विधायी अधिकारों के को तीन हिस्सों में बांटा गया है। ये तीन सूचियां हैं। नंबर एक है संघ सूची, जिसको केंद्र सूची भी कहते हैं। इसके अंतर्गत देश के बहुत महत्वपूर्ण मामले आते हैं, जैसे प्रतिरक्षा, विदेशी मामले, बैंकिंग, संचार, मुद्रा, रेलवे जैसे बहुत महत्वपूर्ण विषय आते हैं। तो इन्हें संघ सूची में रखा गया है और इन विषयों पर कानून सिर्फ केंद्र सरकार ही बना सकती है। दूसरी है राज्य सूची। राज्य सूची में राज्य से संबंधित विषय रखे गए हैं, जो राज्य के लिए महत्वपूर्ण हैं, उनमें पुलिस, व्यापार, वाणिज्य, कृषि और सिंचाई जैसे महत्वपूर्ण विषय हैं, जिन पर सिर्फ़ राज्य सरकार ही कानून बना सकती है। तीसरा है समवर्ती सूची। समवर्ती सूची उसे कहते हैं जो राज्य और केंद्र दोनों के दिलचस्पी के होते हैं। जैसे शिक्षा, वो केंद्र सरकार की भी दिलचस्पी का है, राज्य का भी। वन, मजदूर संघ, विवाह, गोद लेना, उत्तराधिकार जैसे विषय हैं। तो इन दोनों पर दोनों का ही अधिकार है कानून बनाने का, लेकिन टकराव की स्थिति में केंद्र सरकार द्वारा बनाया हुआ कानून ही मान्य होता है। अब सवाल ये उठता है कि जो विषय इन सूचियों में नहीं आते वो कहाँ जाएँगे? तो जब संविधान बना था, जब सूचियाँ बनाई गई थी, उस समय मोबाइल, कंप्यूटर जैसे ये विषय नहीं थे। तो ये चतुर्थ हिस्से में बाकी बचे हुए क्षेत्र में रखे गए हैं। हमने देखा है केंद्र सरकार के अधिकार क्षेत्र में ये आते हैं। हमने देखा है सबको साथ लेकर चलने की नीति मानकर बनी अधिकतर बड़ी संघीय व्यवस्थाओं में साथी इकाइयों को बराबर अधिकार नहीं मिलते। भारतीय संघ के सारे राज्यों को बराबर अधिकार नहीं है, कुछ राज्यों को विशेष दर्जा प्राप्त है, जैसे जम्मू कश्मीर को था, अपना संविधान था, लेकिन अब नहीं है, वहाँ धारा 370 समाप्त कर दी गई है। भारतीय संघ की कई इकाइयों को बहुत कम अधिकार है। ये वैसे छोटे इलाके हैं जो अपने आकार के चलते स्वतंत्र प्रांत नहीं बन सकते। इन्हें किसी मौजूदा प्रांत में विलीन करना भी संभव नहीं। चंडीगढ़, लक्षद्वीप, देश की राजधानी दिल्ली जैसे इलाके इसी कोटि में आते हैं। इन्हें केंद्र शासित प्रदेश कहा जाता है। केंद्र और राज्य सरकार के बीच सत्ता का बंटवारा हमारे संविधान की बुनियादी बात है। अगर इन दोनों में कोई टकराव हो जाता है तो उच्च न्यायालय या फिर उसके बाद में सर्वोच्च न्यायालय इसमें मध्यस्थता की भूमिका निभाता है। ओके।